नवस्कार एरे विद्यारतियों गुड़ा पबलिक स्कूल गुड़ा गोड़ जी की तरब से रिविजन क्लासेज में मैं सुमेर सिंग से खावत आपका हार्दिक स्भागत करता हूँ मेटा पिछली क्लास के अंदर हमने कुछ आउकलन के मैतवबून परिशन हल किये थे उसी संदर्ब में आज अपन कुछ पिशन और हल करते हैं तो आज अपन एक टोपिक लेते हैं परति लोम वरतिये फालनों का आउकलन तो जब हम परतिलोम वरतिये फालनों का आउकलन करें तो परतिलोम वरतिये फालनों के आउकलन के लिए कुछ पिशनों में परतिश्थापन भी हमें करना पड़ता है और वो परतिष्था अपन जब अपन करते हैं यदि आपके पास अंडर रूट एक माइनस अक्स स्क्वाइर का रूप है तो हम अक्स की जगे या तो साइन थीटा रख दे या कोस थीटा रख दे यदि आपके पास अंडर रूट एक प्लस अक्स स्क्वाइर का रूप है तो की जेगे हम या तो 10 फीटा रखें या फिर幫 फीटा रखें और यही अपने पास अंदर रूड़् ऐसक्स फ्क्वायर माइनों का रूप है तो मस की जगें या तो सेख़िता रख दें को संठीटा रख दें इसिजकर से यदि आपके पास या इंक सिजक स्क्वायर है यह 2 X 허팝 बटा एक माईनस 1 X स्क्वाइर है यह 1 माईनस 1 X स्क्वाइर बटा एक प्लस 1 X स्क्वाइर है इस परकार की रुप है दि आपके पास है तो ईन तो इन सब की जगा अपन क्या रखते हैं X बराबर 10 थीटा रखते हैं यह बनेगा 2 10 theta बट 1 minus 10 square theta जो 10 2 theta का रूप होता है, यह बनेगा 1 minus 10 square theta बट 1 plus 10 square theta जो cos 2 theta का रूप होता है, तो इन प्रतिस्थावनों की साहता से अपन प्रति लोग में वर्थिये फ़लनों का आउकलन करते हैं, यह बही हमें ही कह दिया जाए, कि आप sign inverse से X का X के सापेक्श आउकलन कीजी, तो अपने माने थे कि माना दिया गया फ़लन, बराबर किसके मानने वाई के मानने, और जब हम इसका आउकलन करें तो इसका आउकलन करने के लिए हम इसकी दोनों पक्सों में सबसे पहले साइन ले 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 जब आप दोनों पक्सों में साइन लेगे तो ये मान तो क्या होगा साइन वाई और ये क्या हो जाएगा साइन साइन इन्वर्स अक्स और चोगी साइन साइन इन्वर्स अक्स बराबर मान क्या होता अक्स तो आपको जो मान पराप्त होगा वो क्या पराप्त हो जाएगा बाइं तरफ तो आपको sin y पराप्त होगा और दाइं तरफ क्या होगा अक्स होगा इसके बाद हम जब दोनों पराप्त होगा अक्स की सापेक्स से आउकलन करें तो sin y का आउकलन कोस y हो जाएगा वाइस्टरे हम पहला नवसका ऐकुलन अपन करेंगे जो dy बटे dx होगा और नहीं तरह अक्स है उसका ऐकुलन क्या होगा एक होगा तो यह दिए हम इसकी दोनों तरफ साइन ले तो यह जो मान आपका ही हो गया साइन वाई इधर बाहन हो जाएगा साइन साइन इन्वार्स आक्स या यह बाहन हो गया साइन वाई बराबर साइन साइन इन्वार्स आक्स बराबर आक्स होता है तो यहां मान क्या जाएगा अक्स आजाएगा अभ साइन गिटर रहें इसका ऊकलन करें यह मेückलेना को ख और पर ऑंकि वेगा यह आज भर को आज तो पेल वा था पहा हूं जाएगा आज आज प्र बिल्सों करें अफ को ऊखांगे आजा एक बОफ बघा जाएगा 1 बटा कोस Y या इस वाज़ों हम इस रूप के अंतर लिख सकते हैं कि डिवाई बटे डियक्स से बराबर 1 बटा कोस Y पम आपके पास वाज़ों है तो डिवाई बटे डियक्स का जो बहान है इसलिएधि बटे डियक्स बराबर जाएगा 1 बटा अंटर रूट 1 माइनस अक्स स्कुए यह साइन इंवर्स अक्स के सापिक्स आपको अपलन पर आपतो जाएगा इसी प्रगार से अपन कॉस इन्वार्स, टेर इन्वार्स, सेक इन्वार्स, कॉट इन्वार्स, कॉस इन्वार्स, कॉस इन्वार्स अक्स के अक्स के साप्रेक्षा उपलाने कर सकते हैं अब कुछ प्रश्ण यह थी अपन हल करें तो उसके लिए जैसे मालो आपको एक फलन दिया गया है कि साइन इन्वर्स से A प्लस B कौसक्स साइन इन्वर्स A प्लस B कौसक्स बटा B प्लस A कौसक्स इसका आपको अक्स के सापिक से आउकलन करना है कि फलन आपके पास है साइन इन्वार्स से ए प्लस बी कोस अक्स बटा बी प्लस ए कोस अक्स तो इसका जब आप अक्स के साफिक से आउखलन करें चुकि हमें यह ग्यात है कि साइन इन्वार्स अक्स का जो आउखलन होता है कि D बटा D X of sin inverse X और ये जो मान है ये बराबर होता है एक बटा अंडर रूट एक बाइनस X इसको है बेटा अक्स कीजेगे अपने पास जो मान है वो क्या है A प्लस B कॉस अक्स बटा B प्लस A कॉस अक्स तो इसका जब आप होकलन इस रूप में करेंगी तो क्या होगा एक बटा अंडर रूट एक मानिस A प्लस B कॉस अक्स बटा B प्लस A कॉस अक्स का होल स्कॉर तो पहले तो sin inverse X के रूप में इसका अक्स का अक्स होगा इसकी बाद ये स्व्यम भी एक फालन है और इसका जो आपन करेंगे वो दो फलनों के भाग फल के रूप में करेंगे हर इंटू अंस का अउकलन माइनस अंस इंटू हर का अउकलन बटे हर का स्कॉर तो जब अक्स की साफिक्स हमने आउकलन किया ये तो आपका उजएगा डिवाई बटे डियक्स बराबर साइन इंवर्स अक्स के रूप में आपने किया तो एक बटा अंडर रूट एक माइनस अक्स स्क्वाइर अक्स की जगए ये वाहन है तो ए प्लस बी कॉस अक्स का होल स्क्वाइर बटा बी प्लस एक कॉस अक्स का होल स्क्वाइर और चोकि यह स्वेम पालन है तो इसका फिर से अउकलम करेंगे तो D बटा D X ओप है A प्लस B कॉसक्स बटा B प्लस A कॉसक्स यह डिवाइब बटे D X बराबर यह बाहन हो जाएगा एक बटा अंडर रूट इसको अपने हल करें हल करें तो यह B प्लस A कॉसक्स का ओल स्कॉयर लगुतम आएगा और यह लगुतम आएगा तो यह बाहन एक से गुना होगा तो यह मान आपका प्राब्त हो गया B प्लस A कॉसक्स का ओल स्कॉयर माइनस यह बाहन ऐसा करेंगा A प्लस B कॉसक्स का ओल स्कॉयर अब इसका जब आपोफम प्रक्राइब करें, हर रेकी जगमान B माइनस से अंस Аंस का बाहन है, A+, B, begging इन्टी हरका उकलं, हर में फिर B एक अच्छर रास्ती है, उकलं जीरौ 00 हो गया, अच्छर रास्ती इन्टी ञाएंगी, और इन्टी को सक्स का उकलं Him उपन होगा तो इसविड़के होगा हुचर मां पूंडके मान Means A का जाए रहा हैंगाайтеह स्कौाइगा अब या जब हमने यह लगुतम लिया था यह बाना आगे जो लगुतम लिया था वही लिखे हैं तो हर में यह मान हो जाएगा B प्लस A कॉसक्स का होल स्क्वाइर या डिवाइब टे डियक्स बराबर एक बटा अंडर रूट इसको अल करो अल स्क्वाइर कुलो A plus B ka all square A square plus 2AB plus B square एक जगे B है तो मालोगा B square plus 2AB में माना जायगा 2AB in to कॉसक्स plus B square में माना जायगा A square Cos minder X ऐसे यह all square जब आपको को लेंगे झार जो निशानों Plus के हुंगे लेकिन या माइनस से गुना तो सारे निशान केशो जेंगे माइनस के तो इसको वहलेंगे तो बाइनस A स्कुार माइनस दो A B कॉस będą माइनस B स्कुार कॉस श्कुार अक्स इंटू इस मान के अंदर ये भी हम माइनस साइन आक्स कॉमन ले ले तो जब minus sainax हमने Common लिया तो आपके पास इसमें दो मान बचेगा plus b इससे भुना औगा तो मान ओगा b square plus a b cosax यह हमने minus sainax common लिया तो a बचा minus a से तो भुना ओगा तो minus a square और इसे b cosax से minus a को भुना करेंगे तो यह हमान prayer Papa minus a b cosax बटा b plus a cosax का whole square और यहां इस मान का जब अपन वरगमूल करेंगे तो हर में आपको मान प्राप्त हो जाएगा B प्लस A कौसक्स यह B प्लस A कौसक्स की एक गाद यहां कैंसल हो गई इसके अलावा यह 2 A B कौसक्स प्लस का है यह 2 A B कौसक्स माइनस का है यह मान इससे कैंसल हो गया अब यहां आप हम देखें AB कौसक्स प्लस का है यह AB कौसक्स है यह माइनस का है यह भी कैंसल हो गया तो सेश जो मान आपके पास बचेंगे जो मान अपने पास बच रहे हैं उन मानों में मानों जाएगा आपका DY बटे DX बराबर एक बटा अंडर रूट यह जो मान है इन दोनों पदों में से आप बी स्कौाइर को मन लो तो जब बी स्कौाइर को मन लिया बच गया एक माइनस कौस स्कौाइर अक्स इसमें एक बच गया इसमें कौस स्कौाइर अक्स बच गया ऐसे यह जो दोनों पदों में माइनस A स्क्वाइर को माइनस A स्क्वाइर को माइनस A स्क्वाइर को माइनस A स्क्वाइर एक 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 माइनस तो पहले पद में आपके पास बचा B स्क्वायर, दूसरे प्रभी में आपके पास स्वार्यख माइनस स्वार्यख निटू B स्वार्यखず बटा यह भान हो गए आपका अंडरोट sin square x into b square minus a square और यहां मान b plus a cos sin square x का वरगमूल करेंगे sin x तो यह sin x इसका वरगमूल होगा तो आपका मान बच्चा sin x into b square minus a square बटा sin x into under root b square minus a square और यह मान ऐसा है कैसा b plus a cos और यहां यह sin x साइनक्स आपका cancel हो जाएगा तो जब यह sin x साइनक्स आपका cancel हो गया तो आपके पास जो मान बच्चा dy बटे dx बच्चा minus यहां देखिए b square minus a square बाग किसका लग रहा है under root b square minus a square गवा थोर में क्या बच्चेगा under root b square minus a square बच्च गया और यहां मान क्या बचेगा बी प्लस एक कॉस अक्स तो डिवाई बटे डिएक्स है जो मान आपको प्राप्ट हुआ वो गया डिवाई बटे डिएक्स बराबर माइनस इन्टू अंडर रूट बी स्क्वाइर बाइनस A स्क्वाइर बटे B प्लस A कॉस अक्स यह दियेगे फलन का आउकलन होगा इसी प्रकाश से अगला विश्चेना के पास इसे एक्जामपल ही है और इंपोर्टेंट भी है कि आपको एक फलन दिया गए उस फलन का आपको अक्स के सापक से आउकलन करना है कि आपको दि तेन इन्वार्स वाई बराबर टेन इन्वार्स अंडर रूटे एक प्लस अक्स से माई प्लस अंडर रूटे एक माइनस अक्स से बटा अंडर रूटे एक प्लस अंडर रूटे एक माइनस अक्स इसका यह दि हम अक्स के सापक से आउकलन करें तो अक्स के सापक से आउकलन नियुक्तon करें तो आपको यह मैं प्रतिष्टापन करने चाहिक। तो उसी नियुक्त संटाइब अर् jullie किया तो आपको मांप्र si to हो गए y बराबर 10 inverse under root 1 plus cos theta plus under root 1 minus cos theta बटा under root 1 plus cos theta minus under root 1 minus cos theta और चुकि 1 plus cos theta बराबर बान वाता है 2 cos square theta बटे 2 और 1 minus cos theta बराबर बान वाता है 2 sin square theta बटे 2 ये बान येदि हम यहाँ फुट कर रहे तो ये बान जब अपनिया रखेंगे तो बान हो गया y बराबर 10 inverse ये तो जाएगा आपका under root 2 cos square theta बटे 2 ये बान आपका जाएगा under root 2 sin square theta बटे 2 ऐसे इसकी जगह मान हो गया अंडर रूट दो कॉस स्क्वाइर थीटा बटे दो और माइनस यह मान हो जाएगा अंडर रूट दो साइन स्क्वाइर थीटा बटे दो जब हम अंडर रूट दो अंस में से common ले ले अंडर रूट दो हर में से common ले ले वो cancel हो जाएगा और इनके ये दिये अपन वरगमूल करेंगे तो आपको ये मान प्राप्त हो जाएगा y बराबर 10 inverse या तो cos square का वरगमूल किया तो आगया cos theta बटे 2 या sin square का वरगमूल करेंगे तो जाएगा sin theta बटे 2 ऐसे इसका वरगमूल करोगे तो cos theta बटे 2 और ये आपको जाएगा sin theta बटे 2 अब ये मान जो आपको प्राप्त हो आए इसके अंदर अपन ये जो मान इस मान के अंदर इसके अंशोर हर में जब cos theta बटे 2 का भाग दे दें और जब cos theta बटे 2 का भाग देंगे तो यह मान 1 होगा यह मान 10 theta बटे 2 होगा तो y बराबर आपको मान पराप्ट हो जाएगा 10 inverse 1 plus 10 theta बटे 2 1 minus 10 theta बटे 2 और चुकि 1 plus 10 theta बटे 2 बटा 1 minus 10 theta बटे 2 बराबर आपको मान पराप्ट होगा 10 inverse यह मान अंदर का मान हो जाएगा 10 pi बटे 4 plus theta बटे 2 चुकि 10 inverse 10 x बराबर क्या था अक्स तो यहां क्या मिलेगा आपको अक्स की जाएगा 5 बटे 4 plus theta बटे 2 तो y की जगह मान आगा 5 बटे 4 plus theta बटे 2 यह बान आपको पराप्ट हो गया अब यह बान जब आपको पराप्ट हो गया तो इसके बाद अपन क्या करें कि theta का मान रखे तो y बराबर मान हो जाएगा 5 बटे 4 plus 1 बटा 2 theta की जगह आपके पास मान है cos inverse x तो यहां आमने मान रख दिया cos inverse x तो y बराबर pi बटे 4 प्लस 1 बटा 2 cos inverse x इसका यदि हम x के सापेक्स आउकलन करें तो इसका जब हम x के सापेक्स आउकलन करेंगे तो इस y का तो जो आउकलन वो क्या होज़ेगा dy बटे d x यहाँ pi बटे 4 एक 808 की आउकलन क्या होगा 0 प्लस से 1 बटा 2 808 into cos inverse x एक फ्लन का आउकलन और इसका आउकलन होता है 1 बटा अंडर रूट 1 माइनस x स्क्वाई निशान होता है माइनस तो dy बटे dx बराबर यह तो 0 होगया 1 बटा 2 को माइनस 1 से हुना करेंगे ता जाएगा माइनस 1 बटा 2 अंडर रूट 1 माइनस x स्क्वाई यह दिए गए फ्लन का अक्स के सापेक से आउकलन होगा इसके बाद अगला जो पुश्चन आपना अगले पुश्चन के अंदर आपको फिर एक फ्लन इसी रूप के अंदर एक फ्लन दिया गया है कि y बराबर आपको दिया गया 10 inverse एक्जामपल नमबर 8 को थर्ड पार्ट है एक्जामपल नमबर 8 और इसका फूर्थ पार्ट है जिसमें आपको दिया गया कि y बराबर 10 inverse अंडर रूट एक प्लस से साइनक्स प्लस से अंडर रूट एक माइनस से साइनक्स बटा अंडर रूट एक प्लस से साइन अक्स से माइनस अंडर रूट एक माइनस से साइन अक्स यह फलन आपको दिया गया है और इस फलन का हमें अक्स के साप एक्स से आउक्रन करना है तो इसका आउक्रन करने के लिए यह जो मान है आपको है एक प्लस से साइन अक्स इस एक ही जग हम पहली सर्वसमिका से लिख सकते हैं कॉस स्क्वाइर अक्स बटा दो प्लस साइन स्क्वाइर अक्स बटा दो और साइन दो अक्स बराबर दो साइन अक्स से इंटू कोस अक्स तो साइन अक्स क्या हो जाएगा 2 sin x 2 2 cos x 2 तो हम इस मान को लिख सकते हैं कि इस रूप में sin x 2 2 plus cos x 2 का whole square a square plus b square plus 2 a b की रूप में और यह यहां वरगमूल होता तो इसका भी वरगमूल करें और इसका वरगमूल करेंगे तो आपको मान के अपराफ़ तोगा sin x 2 2 plus cos x 2 अगर यहां minus निशान होता है 1 minus sin x तो यह निशान के अशाधा minus यहां क्या होता है minus nिशान तो यहां भी क्या होजाता minus निशान तो इसमें जहां भी एक under root 1 plus sin x 2 2 plus cos x 2 और जहां under root 1 minus sin x 2 वहां आप रगदो sin x 2 2 minus cos x 2 तो आपका यह फलन हो जाएगा y बराबर 10 inverse इसकी जगह तो हमने रख दिया sin x बटा 2 प्लस cos x बटा 2 और इसकी जगह हमने रख दिया sin x बटा 2 minus cos x बटा 2 ऐसे इस वान की जगह हमने वान रख दिया sin x बटा 2 plus cos x बटा 2 और इसकी जगह रखेंगे sin x बटा 2 minus cos x बटा 2 और माइनस निशान पहले भी है तो माइनस का दो जाएगा साइन अक्स बटा दूर प्लस का हो जाएगा को से अक्स बटा दूर यह जो प्लस का को साइन अक्स बटा दूर यह माइनस को साइन अक्स बटा दूर से गैंसल हो जाएगा और अब यहां साइन अक्स बटा दूर प् से दो साइन अक्स बटा दो बटा दो कोस अक्स बटा दो यहां दो से दो भी कैंसर हो गया और चुगी साइन अक्स बटा दो बटा कोस अक्स बटा दो बराबर क्या होता है तेन अक्स बटा दो तो आपका यह माना जाएगा वाई बराबर टेन इन्वार से टेन अक्स बटा द चुकि 10 inverse 10 अक्स बराबर अक्स तो यहां y बराबर मान के हो जाएगा अक्स बटा 2 और अब जब हम अक्स के साप एक्स इसका आउकलन करेंगे तो dy बटे dx बराबर यह मान के हो जाएगा एक बटा दो अच्छा रास से इन्टू अक्ष का अक्ष के साप एक्ष आउकलन क्या होगा एक तो डिवाई बटे डिएक्ष का जो मान है वो आपको कितना प्राप्त हो जाएगा एक बटा दो ये दिये गे फालन का अक्ष के साप एक्ष से आउकलन आपको प्राप्त होगा इसे एक्जाम्पल के अंदर तीसरा जो पार्ट थाउपका, उस तीसरे पार्ट को भी आप सेकिंघन पार्ट की तरह ही हल करेंगे, जामन नियुद अक्स पराबर कोस तीटा माना था, वहां अक्स इसक्वायर बराबर कोस तीटा, मान लेंगे यह सारा काम भूकाब होगा और जा कोस inverse अक्स आयागा उस कोस inverse अक्स की जगा अक्स की जगा आप अक्स स्क्वाइर लेंगे तो वो कोस inverse अक्स स्क्वाइर हो जायागा और उसी रूप में जब आप उकलन करेंगे आपका तो माइनस से एक बटा अंडर रूट, एक बाइनस अक्स स्क्वाइर का स्क्वाइर, और फिर अक्स स्क्वाइर का आप दुबारा उक्लम करेंगे, तो उसका उक्लम क्या है, अगर दो अक्स, तो उसी रूप के अंदर आपको उस प्रॉशन को हल करना है, इसके बाद जैसे एक क्वेशन द रखा है चूंगी मैंने आपको यह बताया था कि दो आक्स से बटा एक पलस अक्स स्कॉार यह दी आता है तो आक्स की जगे अपन 10 Impossible रखते है तो क्यें रूप आपको प्राप्त तो ने की माना अप्स बराबर 10 थीटा जब आक्स बराबर 10 थीटा तो थीटा बराबर मान हो जाएगा 10 inverse है अक्स यह मान जब हम इसके अंदर रखेंगे तो य बराबर मान हो जाएगा cos inverse 2 10 theta बटा 1 plus 10 square theta और चुकि 2 10 theta बटे 1 plus 10 square theta बराबर मान होदा sin theta तो इसकी जगह मान क्या जाएगा sin 2 theta तो यह मान हो जाएगा y बराबर cos inverse sin 2 theta अब यहां cos inverse है यह मान sign के रूप में तो इस sign को हम किसमें change कर दें cos में change कर दें और sign को जब cos में change करेंगे यह मान आएगा y बराबर cos inverse cos pi बटे 2 minus 2 theta तो cos 90 minus theta बराबर होदा sin theta तो cos πई बटे दो माईनस दो थीटा बराबर के हो जाएगा नफटा दो माईनस दो थीटा की जगेे बहानो जाएगा टेन इन्वार्स आक्स है और आक्स की साफिक्स आउक्लन करें y कत हो गया dy बटे dx πाई बटा 2 क्या है यहाँ पर एक अचर रासी और अचर रासी का आउक्लन क्या होता है 0 तो इसका आउक्लन होगा 0 माइनस निशान अचर रासी 2 इंटू दिये गए पलन आउक्लन का आउक्लन 10 इन्वर्स आक्स का जब अपना आउक्लन करते हैं आउक्लन क्या होता है एक बटा 1 प्लस अक्स स्क्वाइर जिसका आउक्लन होगा एक बटा 1 प्लस अक्स स्क्वाइर या dy बटे dx बराबर माइनस 2 से इसको गुना करेंगी को प्लस बटे दो की से के सस्कशन में अब प्लाइम ने अलों कि जब एक प्लस अक्स का रूप हो तो हम अक्स की जगह क्या रख दें कोस थीटा दो पहले तो आप यह मान लो कि माना अक्स से बराबर कोस थीटा और जब अक्स से बराबर कोस थीटा यदी है तो यहां से थीटा बराबर क्या हो जाएगा कोस इन्वार्स अक्स और यह मान जब हम इसके एक स कर नांन राखतके को एक सिंट है यहां मन दो बहुत करेंग YOU' और चुकि Cos Inverse Cos AX बराबर AX तो Y बराबर मान के जाएगा ठीटा बाटे दू ठीटा की जगह इमान रखिए या से ठीटा बराबर की Cos Inverse AX इसकी जगह बान रखिए गोते इमान हों जाएगा Y बराबर ईक बटा दो अगिसा एक इसा मैश-1 बटा अंडर रूट एक मैश दूर यह आपके दियेगे फ्लन Christianity के इसके बाद एक च יद चेटे छोड टेन इन्वार्श दो की गात अकस है बटा एक मायनस 4 की गात अकस इसका यदि हम अकस की सापेक्स ऑकुलन करें तो इसका जब हम Sun के आपको से एक क्र us ऑम आनेगे तो यह माना हब y bor kang इंवर्ष दो खी घातक्स है, इसको यह जो हम है थोड़ा सा सरल करें, नियुकि ओन है इसको हम लिख सकते हैं 2 घातक्स सोứngाटे को सटी किला माना इन्वर्ष दो इंटू दो की गातक्स बठा यह जो ही ओने इसकी जगह 10 थीटा रखेंगे तो 10 स्क्वाइर थीटा और चुकि 2 थीटा बटे 1 माइनस 10 स्क्वाइर थीटा बराबर मान क्या होता है 10 दो थीटा तो यहां आपको मान पर आपको जाएगा y बराबर 10 inverse 10 दो थीटा 10 inverse 10 अक्स बराबर लाख होता है तो y बराबर 10 inverse 10 अक्स, अक्स की जगह आपके बास होता है कितना 2 थीटा तो y बराबर मान क्या होता है गागा 2 थीटा और यदि अम थीटा की जगह मान практи तो यह मांने हम 2 Ito in 2 10erten हां OUT कि यह अनुघ्स आपकस सिसंटा रखेंगे तो ढ़्स ब्रापर और χ करेंगे तो दो की हाथ अध़ विनुघ्ञ चिर बॉयाद काथ Jim कि प्राप्र होगा । यहां जब हम इसके अंदर रखेंगे एक्ष्यंगे अवानोगा टेन इंवार्स से दो की गात एक्स सकहाल होगा टो दिंवार्टे-ड्पर दो तो अचाल है उआज ओक्स ने फिर प्र एक रेता है एक प्लस अक्स स्क्वाइर अक्स? फिर एकी गात्वतस की रूप में के जो होगा कि गातचक इंटू लोग एंटू c1 दो और गता प्लशा 1 बराद आख भुना में गाल्स भुना इंटू लोग दो बटा 1 प्लास 9 ऑर 2 तो दियेगे फालनिका ऑकलन ऐगा स्यंटू 2 बटा 1 प्ला 4 की गात थेंक यू धन्यवाद